यस, आज के इस वीडियो को अगर आप लोग एंड तक देख लोगे गाइस तो आप लोग अपने nevigation bar को टोटली कस्टमाइज कर सकते हो अपने हिसाब से, यानी कि वहाँ पर आप लोग कोई भी कलर डाल सकते हो अपने हिसाब से, या फिर लाइव एनिमेशन भी आप लोग सेट कर सकते हो कुछ इस प्रकार से, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा ऑसम लगता है। अगर आप लोग ये भी चाहते हो कि आप लोग वहाँ पर इमोजी ऐड करें, यानी कि बैक बटन, होम बटन और मेनू टास्क का जो काम है वो आपका इमोजी कर दे, उस पर क्लिक करके आप लोग सारे चीज़ एक्सेस कर पाओ, तो गाइस आप लोग इजीली कर सकते हो। इमोजी को भी ऐड कर सकते हो, लाइव एनिमेशन को भी ऐड कर सकते हो, आप लोग अपने हिसाब से टोटली कस्टमाइज कर सकते हैं nevigation bar को। उसके लिए गाइस आपको इस वीडियो का एंड तक देखना है। सो फिर वीडियो का एंड तक जरूर देखना। अगर आप लोग पहली बार इस चैनल पर आए तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो, पास मेरे बेल आइकन को ऑल पे सेट कर सकते हो ऐसे इंटरेस्टिंग कंटेंट पाने के लिए। सो फ्रेंड चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ।
सो, अपने nevigation buttons को कस्टमाइज करने के लिए आप लोगों को एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा अपने स्मार्टफोन में। गाइस एप्लीकेशन को लेकर आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, बहुत ही लाइट वेट एप्लीकेशन है और कुछ मंथ से मैं पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ एप्लीकेशन को, तो एप्लीकेशन प्रॉपरली वर्क करता है। और एप्लीकेशन इंस्टॉल कैसे करना है उसको भी लेकर आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, आपको मैं वीडियो में आगे चलकर एप्लीकेशन प्रोवाइड करवा दूंगा। गाइस एप्लीकेशन को जब आप लोग फर्स्ट टाइम ओपन करते हो
सो आपको एप्लीकेशन में एक बेसिक सा इंटरफेस देखने को मिलता है। फर्स्ट में जो आपको एक ऑप्शन मिल जाता है उसमें इनेबल करने का ऑप्शन, आप लोगों को सिंपली इनेबल कर देना है एप्लीकेशन को। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप मैं सारे आपको फीचर्स से मिलवा देता हूँ। गाइस सबसे पहला जो फीचर है वो कलर का, जो कि मैंने आपको पहले बोला था। आप लोग अपने हिसाब से nevigation button के कलर को चेंज कर सकते हो। जैसे आप लोग कलर सिलेक्ट कर लोगे अपने हिसाब से आप लोग मैनुअली भी कलर सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर डिफॉल्ट कलर नहीं देखने को मिलता है तो कलर सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों को ऑन ऑफ के बटन पर टैप करना है। जैसे ही आप ऑन पे टैप करेंगे आप देख सकते हो आपका जो nevigation button का कलर है वो कुछ इस प्रकार से चेंज हो गया है। सो गाइस ये था कलर का सेटिंग। अब इसके बगल में जो आपको एक ऑप्शन मिलता है इमेज का, इमेज पे जैसे ही आप लोग जाते हैं तो आपको यहाँ पर डिफॉल्ट बहुत सारे अच्छे क्वालिटी में इमेजेस वगैरह नेचर का देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग अपने nevigation button में कुछ इस प्रकार से सेट कर सकते हो। या फिर अगर आपको लगता है कि आपको अपना फोटो nevigation button में सेट करना है तो वो भी आप कर सकते हो। आपको टॉप में इमेज का ऑप्शन मिलता है, इसमें क्लिक करके आप लोग डायरेक्टली गैलरी में जा सकते हो। वहाँ से जाकर अपने फोटो को सिलेक्ट करके आप लोग डायरेक्टली अपने nevigation button में अपने फोटो को सेव कर सकते हो। अब गाइस आपको नीचे एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था लाइव एनिमेशन, जो कि आपको डिफॉल्ट बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ से आप लोग सिलेक्ट करके उसको भी अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो कुछ इस प्रकार से, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा कूल लगता है। अब आपको एक ऑप्शन दिखाते हैं जहाँ पर ग्रेडियंट का ऑप्शन, जहाँ पर आप लोग कलर को ग्रेडियंट करके अपने nevigation bar में सेट कर सकते हो, जो कि कुछ इस प्रकार से लुक आपको प्रोवाइड कर देगा। अपने हिसाब से यहाँ पर ऑटोमेटिकली या फिर मैनुअली आप लोग सेट करके रख सकते हो। गाइस आपको अब फिफ्थ नंबर पे जो ऑप्शन दिख रहा है वो है इमोजी का ऑप्शन, जिसपे आप लोग जैसे क्लिक करेंगे, जैसे कि आप लोगों ने मेरे थंबनेल में देखा था इमोजी का ऑप्शन, उस पर क्लिक करके आप लोगों को यहाँ पर अपने nevigation button को आप लोग इमोजी के तरह क्रिएट करके रख सकते हैं। लाइक यहाँ पर आपको फर्स्ट वाले Left बटन में कौन सा इमोजी चाहिए वो आप लोग सिलेक्ट कर लो, सेंटर वाले बटन में कौन सा इमोजी चाहिए वो भी सिलेक्ट कर लो, और आपको राइट वाले बटन में कौन सा इमोजी चाहिए वो भी सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सेट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों का जो nevigation button है उसको आप लोग इमोजी के ऊपर एग्जैक्ट बैठा सकते हो, यानी कि सेट कर सकते हो। उसके लिए आपको स्पेस बिटवीन इमोजीज का ऑप्शन मिलता है, इसको आप लोग एडजस्ट करके अपने nevigation button के ऊपर इमोजी को सेट कर लेना। सेट कर लेने के बाद जैसे आप सेट पे टैप कर देंगे तो ये जो इमोजी आपके फोन में सेट हो जाएगा nevigation button के ऊपर। उसके बाद कुछ इस प्रकार से आप लोग मजे उठा सकते हो। इमोजी पे क्लिक करके आप लोग फोन को एक्सेस कर सकते हो, यानी वो टास्क मैनेजर पर जा सकते हो, ऐप्स को क्लियर कर सकते हो, किसी भी काम करते हुए बैक कर सकते हो इमोजी पे टैप करके, जो कि बहुत ही ज्यादा ऑसम हो जाता है। उसके बाद इस एप्लीकेशन में एक आपको प्रो फीचर मिल जाता है, जो कि बैटरी पे जैसे आप जाएंगे सो आपको यहाँ पर एक बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन मिल जाएगा, आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। इनमें से कोई भी आप लोग बैटरी परसेंटेज को आप लोग सेट कर लोगे तो आपके nevigation bar में आपको बताएगा कि आपके फ़ोन में कितना ज़्यादा बैटरी परसेंटेज है, वो आप अपने हिसाब से इनेबल कर सकते हो।
हो सकता है कि इस एप्लीकेशन को यूज़ करते वक्त आपको कुछ एड्स देखने को मिल जाए, बट उसको लेकर आपको टेंशन नहीं लेना है। कुछ चंद सेकंड का वो ऐड होता है, आपको सेटिंग तो एक ही बार कर लेना है। अब गाइस बात करते हैं कि इस एप्लीकेशन को आप लोगों को इंस्टॉल कैसे करना है। सो गाइस आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर Left बोलकर एक लिखा रहेगा, Left के बगल में जो लिंक रहेगा उस पर जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो इस एप्लीकेशन में आप लोग डायरेक्टली चले जाएंगे प्ले स्टोर में। वहाँ से जाकर इस एप्लीकेशन को आप लोग इजीली अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल करके रख सकते हो, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम एमबी का एप्लीकेशन है।
सो आई होप कि आज का वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा है। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दो, लाइक हिट करो यार। और चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ ही पास मेरे बेल आइकन को ऑल पे सेट कर सकते हो ऐसे इंटरेस्टिंग कंटेंट पाने के लिए, क्योंकि हमारे इस चैनल पे आप लोगों को हर हफ्ते दो या तीन क्वालिटी कंटेंट देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ऑसम होता है, कुछ लोगों का कहना है। सो फ्रेंड्स आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। सो फ्रेंड्स वैसे आप लोग Instagram में भी फॉलो नहीं कर रहे हो, मैं कुछ दिन से Instagram में बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हूँ। अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी है इस वीडियो के रिलेटेड तो आप मुझे Instagram में फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग मुझे डायरेक्टली डीएम कर सकते हो। सो फ्रेंड्स मैं मिलता हूँ किसी और अच्छे क्वालिटी कॉन्टेंट के साथ, तब तक के लिए good bye and stay tuned.